दोस्तों, गरीब सवर्णों को 10 फीसदी आरक्षण पर केजरीवाल बोले, हम करेंगे समर्थन, लेकिन कांग्रेस ने दिया बड़ा बयान। चलिए जानते हैं क्या कहा कांग्रेस ने। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सोमवार को बड़ा फैसला लिया। कैबिनेट ने गरीब सवर्णों को 10 फीसदी आरक्षण देने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जिसके लिए उन्हें संविधान में संशोधन करना ही होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है 2019 में लोकसभा के चुनाव है। लोकसभा के चुनाव से पहले मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लिया। केंद्रीय कैबिनेट ने यह फैसला लिया कि आर्थिक रूप से सवर्णों को 10 फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। इस आरक्षण की खास बात यह है कि यह आरक्षण पचास फीसदी आरक्षण के ऊपर होगा, यानी कि अब 60 प्रतिशत तक सीटें आरक्षित होंगी। कैबिनेट के इस प्रस्ताव पर कांग्रेस की तरफ से पहली प्रतिक्रिया आई। वरिष्ठ नेता ने और सुप्रीम कोर्ट के वकील अभिषेक मनु ने बताया कि सरकार ने गरीब सवर्णों को आरक्षण देने का फैसला किया, आपको इसके लिए चार साल आठ महीने का इंतजार करना पड़ा, तो यह निश्चित रूप से यह एक चुनावी छलावा है। वो भी ऐसे समय लाया गया है कि जबकि आचार संहिता लगने में सिर्फ और सिर्फ तीन महीने बचे हैं। आप जानते हैं कि आपकी सीमा को अधिकतम पचास फीसदी तक ही बढ़ा सकते हैं। भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री शिव प्रताप शुक्ला ने कहा कि केंद्र सरकार का यह कदम सराहनीय है, इसकी मांग काफी लंबे समय से चल रही थी। यह सवर्णों के लिए एक ऐतिहासिक कदम है। भाजपा सांसद और दलित नेता उदित राज ने कहा कि सरकार का यह कदम सराहनीय है। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा, चुनाव से पहले भाजपा सरकार संसद में संविधान संशोधन करे, हम सरकार का साथ देंगे, नहीं तो साफ हो जाएगी बीजेपी की सरकार। यह बीजेपी के लिए मात्र आखिरी रास्ता है। इस मुद्दे पर शिवसेना भी इस पर एक बड़ा बयान देते हुए कहा कि वह इस बिल का समर्थन करेगी। शिवसेना सांसद अनिल देसाई ने कहा कि हम इस बिल का पूरा समर्थन करते हुए यह बाल ठाकरे का विचार था कि आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को भी आरक्षण मिले। तो वहीं हार्दिक पटेल पटीदारों की आरक्षण की मांग को लेकर आंदोलन करने वाले मोदी सरकार का एक चुनावी लॉलीपॉप इसको वहीं एमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी ने ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि यह दलितों के खिलाफ अन्याय किया जा रहा है, दलितों के खिलाफ साजिश की जा रही है, उनके आरक्षण का हक मारा जा रहा है। और आरजेडी नेता बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा, भारत सरकार को पहले जातिगत जनगणना करनी चाहिए और पता करना चाहिए कि किस जाति को, कौन सी जाति को कितना परसेंट आरक्षण मिला हुआ है। सर्वाधिक जाति जो आरक्षण का लाभ ले रही है उसको कम करके जो नीचे की जातियां हों उनको आरक्षण दिया जाए। इस आरक्षण के समर्थन में एनसीपी पार्टी भी आई। एनसीपी नेता नवाब मलिक ने कहा, हम इस बिल का पूरा समर्थन करेंगे, लेकिन जिनको पहली बार आरक्षण मिल चुका है उन्हें बार बार क्यों मिल रहा है, उनका आरक्षण बंद होना चाहिए। सरकार संविधान में संशोधन करे आरक्षण के प्रति।
भाजपा महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने कहा, इसकी आवश्यकता पहले से थी, गरीब और सवर्णों को आरक्षण मिलना चाहिए। मेरी नज़र में यह सरकार की द्वारा सबसे क्रांतिकारी कदम है। दोस्तों, यह सरकार का फैसला आपको कैसा लगा? आपकी कोई भी विचार हो आप मुझे कमेंट के जरिए बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।